नमस्ते दोस्तों, आपका तहे दिल से स्वागत है। आज का वीडियो एक powerful Motivation है। स्वामी द्वारा हम ये जानने वाले हैं कि हमारे growth या पर्सनल डेवलपमेंट के लिए कौन सी चीजें या वो कौन सी पांच बुरी आदतें हैं जो तरक्की नहीं होने देती। तो चलिए जानते हैं। मान लीजिए आप रास्ते से जा रहे हैं और आपको सीधा ही जाना है, कहीं मुड़ना नहीं है। जब आप सामने देखते हैं तो आप सोचते हैं हाँ सीधा ही जाना है, और आजू बाजू देखते हैं तो ऐसा भी विचार आता है कि यहाँ पर नहीं जाना है। तो आज का वीडियो इस पर है कि आपको कहाँ पर जाना है और कहाँ पर नहीं, ये डिटेल में हम जानने ही वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सी ऐसी पांच बुरी आदतें हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए, या यूं कहिए जो आपके पर्सनल डेवलपमेंट के लिए सही नहीं है। सबसे पहला, अपने आप को दूसरों से कंपेयर करना छोड़ दो। दूसरों को देखकर हमें लगता है कि वो कितना खुश है, मैं क्यों नहीं। इतना याद रखिए कि किसी व्यक्ति की असलियत सिर्फ और सिर्फ उसे खुद को ही पता होती है। आप किसी के भी बाहरी रूप को देखकर सुखी दुखी नहीं हो सकते। सामने वाले व्यक्ति की दुख की बातें आपको पता नहीं होती। हो सकता है आपके सामने उसके चेहरे पर मुस्कान हो, पर इससे ये श्योर नहीं होता कि वो सुखी है, खुश है। उसके अंदर की असलियत केवल उसे ही पता होगी, हम अंदाजा नहीं लगा सकते। इसलिए दूसरों की खुशी से अपने आप को कंपेयर मत करिए। और ये बातें यहीं तक सीमित नहीं है। कोई आपसे ज्यादा अमीर है तो इसका मतलब ये नहीं निकल आता कि आप उससे या किसी से कम है। उदाहरणार्थ, आप किसी के साथ शॉपिंग करने जाते हैं, उस व्यक्ति ने ढेर सारे पैसे खर्च कर शॉपिंग की, तो उस व्यक्ति की वो प्राथमिकता है। ये आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो कपड़ों पर या अन्य चीजों पर इतना खर्च क्यों कर रहा है। तो यहाँ ये सोचकर क्या फायदा कि उस वक्त आप इतना खर्च नहीं कर सकते। आपके लिए आपकी प्राथमिकता अच्छे खान पान के लिए खर्च करना ये हो सकती है, जो उस व्यक्ति के लिए ना हो। अब सोचिए, आपके खान पान पर खर्चा देख वो व्यक्ति आपको अमीर समझता है और खुद को कम या दुखी। यहाँ पर आपने शॉपिंग पर खर्चा उचित ना समझकर अच्छी सेहत बनाने के लिए सोचा। कहने का मतलब ये है कि दोनों बाजू से देखें तो दोनों भी अमीर हैं, दोनों भी खुश हैं, पर उस समय मन की बात ना जानकर कंपेयर करने लगते हैं, जो नहीं करना चाहिए, जो छोड़ना चाहिए। उस समय आप भी सही है आपकी soch अनुसार। तो यदि आप अपने आप को ऐसा अनजाने में कंपेयर करते हैं तो अब भी छोड़ दीजिए।
दूसरा है, अगर आप अपने खुद के काम के लिए दूसरों पर डिपेंड रहते हैं तो ये भी छोड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि दूसरा व्यक्ति उसके हिसाब से आपको टाइम देगा और आपका ध्येय समय सीमा के अंदर ही कंप्लीट करना होना चाहिए। जो लोग किसी दूसरे पर निर्भर ना रहकर अपने आप पर या आत्मनिर्भर होते हैं, वही आगे चलकर बड़े बड़े चैलेंजेस को सहज पार कर लेते हैं। तो अपना काम खुद करने की आदत लगाइए। जरूरी है कि आपका काम पूरा हो, ना कि दूसरों की विशेष मदद से वो पूरा हो। आपका काम किस तरह से और कब तक पूरा होना चाहिए, ये आपसे बेहतर कौन जान सकता है। हुँ? तीसरा है, यदि कोई किसी की बुराई करता हो तो उसमें इंटरेस्ट मत लीजिए, क्योंकि दूसरों की बुराई करना या सुनना यही बुराई की शुरुआत है। अगर आप किसी की बुराई में इंटरेस्ट दिखाते हैं या उसमें भाग लेते हैं तो कहीं ना कहीं नेगेटिविटी को आप अपनी ओर आकर्षित करते हैं। सकारात्मक लोगों के साथ रहकर जैसे पॉजिटिविटी आप अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं, वैसे ही नेगेटिविटी भी कर लेते हैं। तो सबसे बेहतर यही होगा कि आप ऐसे लोगों से दूरी बनाए रखें जो लोग आपके सामने दूसरों का मजाक उड़ाते हैं, तो वो आपका भी कहीं ना कहीं मजाक उड़ाते होंगे। इसलिए ऐसे लोगों के मजाक पर आप हंसेंगे ही नहीं, तो हो सकता है वो आगे से आपके सामने ऐसा ना करे। इसलिए दूसरों की बुराई से बचे और बुराई करने वालों से बचे। चौथा आता है, जो हो चुका है उसका अफसोस कभी मत कीजिए, अर्थात अपने भूतकाल को वर्तमान काल पर हावी मत होने देना, नहीं तो आपके नजर में जो भूतकाल खराब था तो वर्तमान भी हो सकता है। अगर आपके पास्ट में कुछ ऐसा हुआ है जिससे आपको भारी दुख हुआ हो तो एक बार अफसोस कीजिए, दो बार कीजिए, पर तीसरी बार नहीं। हमें अपने मन को अफसोस की कुल्हाड़ी से बार बार घायल नहीं करना चाहिए। हमारा ही मन है, उसे अच्छे आदतों में लगाकर हर पल खुश रहना चाहिए। जो लोग अपना रोना बार बार दूसरों के सामने रोते हैं तो ऐसे लोगों को एक बार सहानुभूति मिल सकती है, बाद में लोग उसको अनदेखा करने लगते हैं, क्योंकि हर किसी की अपनी समस्याएं हैं और कोई भी ऐसे लोगों को पसंद नहीं करेगा जो अपने जिंदगी को हैप्पी बनाने की जगह सैड बनाए। तो आपका पास्ट ना आपको प्रेजेंट में जीने देता है और ना ही फ्यूचर के लिए आपको प्रिपेयर करता है। इसलिए जो बीत गया सो बीत गया, अभी नए टाइम में फिर से नई soch शुरू कर खुशी से आगे बढ़े। आपकी मंजिल आपके खुशी के दिन आपका इंतजार कर रहे हैं। अब अंतिम पांचवा, जो नहीं चाहते हैं उस पर फोकस मत कीजिए। अब इसका दूसरा अर्थ क्या निकलता है? जो चाहिए उस पर फोकस या अपना ध्यान केंद्रित कीजिए।
संपूर्ण ब्रह्मांड की रचना ही कुछ इस प्रकार हुई है कि आप जिस चीज पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं उसी चीज में आश्चर्यजनक रूप से वृद्धि भी होती है, वो पूरा होने लगता है। तो आपको क्या करना चाहिए? आप जो अपने आप को होते देखना चाहते हैं उस पर फोकस करिए, उस बारे में बातें कीजिए, वही सोचिए। उदाहरणार्थ, यदि आप अपनी इनकम बढ़ाना चाहते हैं तो देखिए कि आपको उसी हिसाब से अपॉर्चुनिटीज भी मिल चुकी है। तो जो चाहिए वही देखिए। एक बात बताइए, जब आप खाने के लिए बाहर कहीं जाते हैं तो आप क्या ऑर्डर करते हैं? जो चाहिए वो ऑर्डर करते हैं या जो नहीं चाहिए वो ऑर्डर करते हैं? मान लीजिए आप ऑर्डर करते हैं रोटी और सब्जी चाहिए। आप ऐसा नहीं कहते कि मुझे ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए और ये नहीं चाहिए। हर कोई यही कहता है कि उसे क्या चाहिए। अगर हम ऑर्डर करते हैं कि क्या क्या नहीं चाहिए, तो जो सब्जी रोटी चाहिए क्या वो मनुष्य आपको लाकर दे सकता है? नहीं। तो यही बात हमारे लाइफ में भी लागू होती है। यह ब्रह्मांड एक ऐसी अद्भुत रहस्यमय जगह है जहां हमारी हर एक इच्छा पूरी हो सकती है। कैसे? हमारे soch से। आप बस इतना समझ लीजिए, आपकी soch ही आपकी दुनिया का निर्माण करती है। आपके लाइफ के क्रिएटर, राइटर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर आप खुद ही हैं। अब सुनिए, ब्रह्मांड को कैसे ऑर्डर करना है। ब्रह्मांड से भी वो ही कहिए जो आपको चाहिए। अगर आप ब्रह्मांड से ऐसे कहेंगे कि ये नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, जैसे मुझे पैसों की कमी नहीं चाहिए, मुझे तबीयत खराब नहीं चाहिए, ऐसे ऑर्डर करते हैं तो ब्रह्मांड इतना विशाल और शक्तिमान है कि वो बिना दिए नहीं रहता। उसे तो कुछ ना कुछ देना ही है, केवल देना ही उसका स्वभाव है। इसलिए ब्रह्मांड आपका नहीं ये शब्द नहीं समझता। इसलिए यदि आप लगातार सोचते हैं कि कहीं पैसे कम ना पड़ जाए, कहीं तबीयत खराब ना हो जाए, तो दरअसल ब्रह्मांड को ये आप एक ऑर्डर दे रहे हैं, जिसे वो इस तरह लेता है या सुनता है कि ये मनुष्य चाहता है कि इसके पैसे कम हो जाए, इसकी तबीयत बिगड़ जाए, और आपके जीवन में उसे हकीकत के रूप में ले आता है। फिर आप ना चाहते हुए भी गलत किए हुए ऑर्डर से कमी ही कमी महसूस करने लगते हैं, क्योंकि जब आप मांगते हैं तब आप ब्रह्मांड को मन के द्वारा इमेजेस भेजते हैं, यानी मांगते हुए मन में चित्र बनना। ये घटना इतनी तेजी से होती है कि आप नोटिस ही नहीं कर पाते। तो जो चाहिए वो ही देखिए। ऐसे ही बोली ब्रह्मांड को समझ आती है। तो जो बोली उसे समझ आती है वो ही बोलनी चाहिए। उम्मीद है ये powerful motivation स्वामी द्वारा आपको समझ में आया होगा और आपको बेहद यूजफुल भी लगा होगा। अपना ख्याल रखें, धरती माँ की रक्षा करें और जरूरतमंदों की सहायता करें। जय हो।